हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने मखाना खीर बनाने जा रही हूँ, व्रत स्पेशल। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं हम। इसके लिए मैंने एक कप मखाने लिए हैं, मखाना को दरदरा कूट लिया है। वन फोर्थ कप चीनी, दो इलायची का पाउडर, दस बारह केसर दूध में भीगी हुई, थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट, बादाम और पिस्ता, और ये पानी लिया है। सबसे पहले हम दूध को उबलने के लिए रख देंगे। ये मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है। जब इसमें उबाला जाएगा तब हम इसमें मखाने मिक्स करेंगे। इन मखानों में हमें पानी मिक्स करना है। अच्छे से इन्हें धो लेंगे एक बार और इसका सारा पानी निकाल देंगे हाथ से दबाकर। फिर इसे हम जब उबाला जाएगा दूध में तब उसमें मिक्स कर देंगे। इससे एक तो मखाने जल्दी गल जाते हैं और खीर भी अच्छी बनती है। अब इसका मैं सारा पानी निकाल कर दूध में मिक्स कर दूँगी। सारे मखाने ऐसे ही डाल देंगे। इसका सारा पानी निकाल कर मखानों को मैंने सब दूध में डाल दिए। अब अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे पकते रहने देंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे। अब हम इसमें केसर वाला दूध भी डाल देंगे। और ड्राई फ्रूट कटे हुए ये भी डाल देंगे। थोड़े थोड़े से हम रोक लेंगे ऊपर से डेकोरेट करने के लिए, बाकी के हम अंदर डाल देंगे पिस्ता और बादाम। और जब ये अच्छे से पक जाएगी तब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। अब इसे हम पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर और बीच बीच में चलाते रहेंगे। अब ये पक गई है अच्छे से, तो इसमें हम इलायची पाउडर और अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी डाल देंगे। मैंने वन फोर्थ कप डाली है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। चीनी को घुलने तक एक बार फिर से पका लेंगे। अब ये चीनी अच्छे से घुल गई है, गैस बंद कर देंगे और बाउल में निकाल लिए ये मैंने। अब मैं ऊपर से बचे हुए ड्राई फ्रूट डाल दूंगी। अब ये हमारी व्रत स्पेशल मखाना खीर बनकर तैयार हो गई है। Thank you.